Hi friends, welcome back to my trade view. Friends, आज हम लोग एक ट्रेड के बारे में बात करेंगे। ये आप जो चार्ट देख रहे हो ये 6 सितंबर को तैयार हुआ था, 6 सितंबर 2023। जब मार्केट ओपन हुई 574 पर ओपन हुई, उसके बाद उसके बाद मार्केट धीरे धीरे 605 तक गए, फिर मार्केट धीरे धीरे नीचे आ गया। ये जो लेवल है ये 495 तक आया, 94 तक आया, 491 तक आया। उसके बाद आप देख सकते हो इधर मार्केट कंसोलिडेट किया for time, for some time being, ये कंसोलिडेशन हुआ, हुआ। आफ्टर दैट ये कंसोलिडेशन को ब्रेकआउट हुआ और मार्केट धीरे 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 ऊपर, अ, जो 635 6 तक मार्केट गया। फ्रेंड्स, मुद्दे के बात यह है, ये जो कंसोलिडेशन हुआ इधर आप देख सकते हो कि बहुत सारे होप ट्रेड इधर तैयार हुआ था, बहुत सारे होप ट्रेड हुआ था इधर इसी जोन के बीच में, इसी जोन के बीच में बहुत सारे होप ट्रेड तैयार हुआ था। फिर मार्केट ऊपर गया। अभी फिलहाल बात यह है कि ये तो nifty इंडेक्स का चार्ट है, मैं आपको एक स्पॉट का चार्ट दिखाऊंगा जिधर आप देख सकते हो कि एक बहुत बढ़िया पैटर्न डेवलप हुआ था इस जोन पे, इस जोन पे डेवलप हुआ था। वो जो हम लोगों का ट्रेड का चांस दिया ना, 3-4 बार चांस दिया, 3-4 ट्रेड का चांस दिया। हम लोग अभी डिस्कस करेंगे वो कैंडल के बारे में। आप, अ, जरा सा ये जो स्क्रीन पे ध्यान दीजिए। फ्रेंड्स, ये, ये जो चार्ट आप देख रहे हो ये 19,500 का, 19,500 का ऑप्शन चार्ट है, ये इंडेक्स चार्ट नहीं है। इंडेक्स चार्ट में ये पैटर्न डेवलप नहीं हुआ था, लेकिन उसी वक्त इस ऑप्शन चार्ट में एक बहुत बढ़िया पैटर्न डेवलप हुआ था जो हम लोगों का बहुत सारी ट्रेड का मौका दिया। मार्केट इधर ओपन होता, ओपन होता है, देन धीरे धीरे 605 तक गया, देन सस्टेन नहीं कर पाया, पीछे नीचे आया, देन वो रिटेस्ट किया। उसके बाद धीरे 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 मार्केट इधर आया और ये जो लेवल है, ये जो लेवल है ये forty nineteen thousand four hundred ninety five का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। इस सपोर्ट जोन में मार्केट आया। उसके बाद मार्केट इधर आप देख सकते हो बहुत बढ़िया एक पैटर्न बहुत बढ़िया एक पैटर्न फॉर्म किया। इस पैटर्न को बोलते हैं, इस पैटर्न को बोलते हैं BULISH HARAMI pattern. ये जो रेड कैंडल है उसके नीचे, रेड कैंडल के नीचे एक छोटा सा ग्रीन कैंडल आप देख सकते हो। रेड कैंडल के नीचे एक छोटा सा ग्रीन कैंडल। इसी पैटर्न जब होता है ना, इसी पैटर्न जब होता है, ये मार्केट को रिवर्स जाने का इंडिकेशन देता है। इसी फॉर्म को देख के हम लोग समझ जाते हैं कि there is a possibility to reverse this market. आप देखिए इधर क्या हुआ, इधर 495 पे ये BULISH HARAMI pattern तैयार हुआ था। फिर अब देखिए आपको एंट्री इधर होना चाहिए था, आपको इधर एक रेड कैंडल के बाद छोटा सा ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ रेड कैंडल के अंदर। इस कैंडल को बोलते हैं BULISH HARAMI candle. और जब ये वो ग्रीन कैंडल का अपर लाइन ब्रेक होता है तब इस कैंडल में एंटर कर देना चाहिए। इसके बाद आप देख सकते हैं मार्केट धीरे धीरे ऊपर गया। देखिए ये जो बुलिश कैंडल है ना, ये तो कहीं भी फॉर्म होता है, लेकिन जब बहुत बढ़िया सपोर्ट लाइन के अंदर वो फॉर्म होता है, बहुत बढ़िया सपोर्ट लाइन के अंदर जब फॉर्म होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर जो एग्रेसिव बायर है वो लोग तो इधर ही रिवर्सल ट्रेड ले लेंगे, जब वो green line green candle break होगा तभी ले लेंगे। उसके बाद सो ये तो गया नंबर वन चांस इस कैंडल में एंटर करने के लिए, इस रिवर्सल ट्रेड में। दूसरा चांस था जब मार्केट वो कंसोलिडेशन को ब्रेक किया, इस कंसोलिडेशन को जब ब्रेक किया तब भी एक चांस था। जो लोग एग्रेसिव बायर है वो लोग यहाँ भी एंटर कर सकते हैं जब ये जो रिट्रेसमेंट हुआ उसके बाद। फिर इस लाइन पे भी एंटर कर सकते हैं, इधर भी एंटर कर सकता हूँ हम लोग। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार चांस दिया एक कैंडल, जो लोग जो कैंडल है BULISH HARAMI candle, जो एग्रेसिव बायर है वो लोग तो इधर ही 33 पर एंटर कर जाएँगे। कंसोलिडेशन के बाद जब वो ब्रेकआउट हुआ उधर वो 46 था, इसके बाद इधर वो 60 के आसपास था, उसके बाद वो 70 इस पॉइंट पे जब इस स्विंग को ब्रेक कर रहा था उधर 75 6 के आसपास था। इवन इधर 94 जब इस स्विंग को ब्रेक कर रहा था तब भी 94 में एंटर कर सकते थे हम लोग, और वो जो टारगेट था 116, वो 116 को अचीव किया। हम लोग अगर इधर भी, इधर भी अगर ट्रेड लेते थे तो six plus sixteen, six plus sixteen about twenty two, twenty two rupees का प्रॉफिट हो सकता था। तो फ्रेंड्स यही है BULISH HARAMI candle. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो, अ, बात जो है वो है किधर वो फॉर्म हो रहा है। आप देख सकते हो इधर जो BULISH HARAMI candle फॉर्म हुआ था वो बहुत बढ़िया डाउन ट्रेंड के बाद उसका जो सपोर्ट लाइन था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लाइन 495 उधर फॉर्म हुआ था। This is very much important. ये जब सपोर्ट लाइन पे ये जो BULISH HARAMI फॉर्म होता है ना, तो बहुत बढ़िया ट्रेड मिलता है। फ्रेंड्स, अगले बार जब ये, अगले बार जब इस टाइप का कैंडल फॉर्म होगा आपका चार्ट पर, आप if, if you can watch it then you can trade it in this way. I am sure you will be highly benefited from this trade. Thank you very much for watching this video. Thank you very much.